नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका दृष्टि आईएएस में। आज से हम लोग बात करेंगे, एक नई श्रृंखला का आरंभ करेंगे जिसमें हम प्रथम प्रश्न पत्र के जो इकाई वार बात करेंगे, यानी कि एक एक यूनिट को लेकर वहां से जो जो अभी परीक्षा हुई है उस परीक्षा में जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को हल करने का, उन प्रश्नों को समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि संप्रेषण से, Communication से जो 2023 में प्रश्न पूछे गए हैं उनको लेकर। पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न कहता है, संप्रेषण की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा एक सांस्कृतिक संस्थान है? मार्च 2023 में ये पेपर में पूछा गया है कि संप्रेषण की दृष्टि से, संचार की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा एक सांस्कृतिक संस्थान है? व्यापार संगठन, राजनीतिक दल, सैन्य गठबंधन या परिवार। देखिए यहां बस इस बात पर ध्यान देना है कि वो परीक्षक ने कहा है कि संप्रेषण की दृष्टि से, संचार की दृष्टि से, Communication की दृष्टि से। अब आप स्वयं के अपने मौलिक विचारों से अनुमान कीजिए, आप अपने पूर्व ज्ञान से अनुमान कीजिए कि इन सभी में, चारों विकल्पों में ऐसा कौन सा विकल्प है जिसको हम कहें कि वो सभी समाजों में, मतलब इन चारों की तुलना करते हुए, व्यापारिक समाज, सैन्य समाज, राजनीतिक समाज या परिवार, इन सभी में एक प्रमुख सामाजिक संस्था है जहां संचार की दृष्टि से यह बात ध्यान रखनी है। तो जैसे ही आप देखेंगे आप कहेंगे कि क्या व्यापार संगठन संचार की दृष्टि से एक सांस्कृतिक संस्थान है? आप कहेंगे नहीं। सैन्य गठबंधन? आप कहेंगे नहीं। राजनीतिक दल? नहीं। परिवार, तो परिवार सभी समाजों में, ये तो हम ओवरऑल बात कर रहे हैं, परिवार सभी समाजों में यदि एक बात कर लें तो एक प्रमुख सांस्कृतिक, हम कहेंगे सामाजिक संस्था है। यही संचार में क्या होता है कि जितनी भी चीजें बालक सीखता है वो पहले अनुकरण करके, अनुकरण करेगा, वहां से सीखेगा, फिर बातों को दोहराना शुरू करेगा। शुरुआत में अस्पष्ट उच्चारण होगा लेकिन धीरे धीरे वो उसमें पारंगत हो जाएगा। बात समझ पाए? तो यदि विशेष रूप से केवल संप्रेषण की दृष्टि से बात की जाएगी तो संप्रेषण की दृष्टि से परिवार, हमने कहा कि एक ऐसा संस्थान है जो सांस्कृतिक संस्थान है। जब सभी समाजों में हम बात कर लेंगे तो हम कहते हैं कि यह एक प्रमुख सामाजिक संस्था है। यहां परिवार में बालक का शारीरिक हो, मानसिक हो, संवेगात्मक हो, ये सभी प्रकार का विकास होता है। उसका हम ये कहते हैं चहुमुखी विकास संभव हो पाता है परिवार जैसी संस्था में। बिंदु स्पष्ट हुआ? तो बहुत सरल प्रश्न था, सहजता के साथ सभी विद्यार्थियों ने इसको हल किया होगा। अगला प्रश्न है, संप्रेषण की बाधाओं की सूची में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? संप्रेषण की बाधाएं जिनको हम कहते हैं शोर, जिनको हम संप्रेषण पढ़ते समय कहते हैं नॉइस, शोर कहते हैं उसको। ये संप्रेषण में एक बाधा होती है। सरल शब्दों में इतना समझ लीजिए कि एक प्रेषक जो संदेश को प्रेषित कर रहा है वहां से, और जो प्राप्त करता है, जो उसको प्राप्त कर रहा है, इन दोनों के बीच में यदि संचार में किसी भी प्रकार की कोई भी बाधा उत्पन्न होती है, उसको संचार में शोर कहा जाता है, उसको संचार में नॉइस कहा जाता है। बात समझ आ गई। अब इस प्रश्न के अनुसार देखिए कि इस जो बाधाओं की सूची है उनमें से क्या शामिल नहीं है। शारीरिक शोर, अर्थगत शोर, दार्शनिक शोर या मनोवैज्ञानिक शोर। एक एक करके यदि हम बिंदु समझें, शारीरिक शोर नहीं होगा। जो संचार की बाधाएं हैं उनमें शारीरिक शोर को शामिल किया जाता है, शारीरिक बाधा को शामिल किया जाता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति ऐसा है जो संचार की प्रक्रिया को आरंभ करता है, उसके सर में दर्द है, पैर में दर्द है, या कोई भी किसी अन्य वजह से कोई शारीरिक तकलीफ है, तो उसका जो संचार होगा वो प्रभावी संचार नहीं होगा। बात समझ पाए? तो इसको तो शामिल किया जाता है। यदि अर्थगत की बात करें तो अर्थगत को भी संचार में बाधाओं में शामिल किया जाता है। अर्थगत शोर हम पढ़ते हैं कक्षाओं में, क्या मतलब है? जैसे हम ये देखते हैं कि कई बार शब्दाडंबर हो जाता है या त्रुटिपूर्ण वाक्यों का प्रयोग किया जाता है, त्रुटिपूर्ण शब्दों का प्रयोग किया जाता है, अस्पष्ट उच्चारण होता है, एक बात का हम ये कह रहे हैं कि उसके अनर्थ हो जाता है, अर्थ का अनर्थ हो जाता है संचार की प्रक्रिया में, तो ये अर्थगत शोर होता है। विस्तार से कक्षाओं में पढ़ते ही हैं। तो हम ये क्या कहेंगे कि अर्थगत शोर जो है वो भी शामिल है। दार्शनिक पे आने से पहले मनोवैज्ञानिक की बात करते हैं। मनोवैज्ञानिक भी इसको समझते हैं, जैसे शिक्षक है, शिक्षक कक्षा में जाएंगे अध्यापन करने के लिए, पढ़ाने के लिए। अब मान लीजिए शिक्षक जब घर से निकले, कोई ऐसा निजी कारण है जिसकी वजह से वो मानसिक तनाव में है, कोई भी दबाव है उनके ऊपर, आर्थिक कोई समस्या है, घर का कोई कलेश है, कोई कलह है पारिवारिक, जिसकी वजह से वो मानसिक तनाव में है, तो ऐसे में आप पाएंगे कि उनका ना तो शिक्षण प्रभावी होगा, ना ही जो कक्षा में संचार होगा, ना ही वो संचार प्रभावी होगा। बात समझ पा रहे हैं? आप स्वयं में भी अनुमान करेंगे, यदि आप किसी बात को लेकर, किसी बिंदु को लेकर तनाव में हैं, तो आप पढ़ नहीं पाएंगे, आपका जो अधिगम होगा वो प्रभावी नहीं होगा। ठीक यही बात लागू होती है संचार के साथ भी कि यदि शिक्षक हो या कोई भी प्रेषक है, यदि वो मानसिक तनाव में है, मानसिक दबाव में है, तब क्या होगा, उसके द्वारा जो संचार की प्रक्रिया आरंभ की जाएगी वो प्रभावी संचार की प्रक्रिया नहीं होगी, उसको सफल प्रक्रिया नहीं कहा जाएगा। बिंदु स्पष्ट है। दार्शनिक शोर, ये इसका सही विकल्प है। क्यों? क्योंकि संचार की जो बाधाएं हैं, उन बाधाओं की जो सूची है उसमें दार्शनिक शोर को शामिल नहीं किया जाता है, क्योंकि इसका अनुमान भी नहीं हो पाता है।
बिंदु स्पष्ट हो गया यहां तक का। तो इसका सही विकल्प क्या है? दार्शनिक, या आप कह सकते हैं फिलोसफिकल। बिंदु स्पष्ट। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से रूप संप्रेषण के पारंपरिक माध्यम हैं? सड़क प्रदर्शन, यक्षगान, कठपुतली का खेल, हरि कथा, फिल्मी नृत्य। एक बात ध्यान रखनी है कि ये पारंपरिक माध्यम के बारे में बात कर रहा है, आधुनिक माध्यम के बारे में नहीं। ये जो ट्रेडिशनल मीडियम थे, चैनल थे, उनके बारे में बात कर रहा है, ट्रेडिशनल मीडियम के बारे में बात कर रहा है, आधुनिक मीडियम के बारे में बात नहीं कर रहा है। तो जैसे ही आप पाएंगे तो आप सबसे पहले इसको हटा लेंगे। फिल्मी नृत्य ये आधुनिक माध्यम है। बिंदु स्पष्ट हो गया। उसने प्रश्न में पूछा है पारंपरिक माध्यम, तो पारंपरिक माध्यम में हम सड़क प्रदर्शन को भी शामिल नहीं करेंगे। बात समझ पाए? हम किसको शामिल करेंगे? यक्षगान को शामिल करेंगे। ये यक्षगान क्या होता है, तो एक सरल सी बात इसके बारे में जान लीजिए कि कर्नाटक के जो तटीय क्षेत्र हैं उनमें किया जाने वाला एक ये प्रसिद्ध लोक नाट्य है। इसको 800 वर्षों से भी पुरानी परंपरा मानी जाती है इसकी, ठीक है। तो ये कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक प्रसिद्ध लोक नाट्य है यक्षगान, तो पारंपरिक माध्यम है संचार का, ठीक है। दूसरी बात, कठपुतली का खेल जिसको कहते हैं पपेट्री। आप पाएंगे कि आपने राजस्थान में जो वीडियोस देखी होंगी या राजस्थान में आपने देखा होगा, कठपुतली का खेल वहां बहुत अधिक प्रचलित है, पूरे राजस्थान में ही प्रचलित है। और इसमें भी कठपुतली के खेल में भी क्या, वो हाथ में जो कठपुतली होती है उनके धागे बांधकर उनको नचाते हैं, वो कठपुतली का खेल है। उसके माध्यम से एक संदेश प्रेषित किया जाता है, संचार की प्रक्रिया होती है। तो ये अत्यंत प्राचीन है। और कठपुतली के खेल में भी यदि मैं एक विशेष के रूप में बात कर लूं तो जो राजस्थानी नट हैं वो इसमें हम ये कह सकते हैं कि वो इसके लिए बहुत अधिक प्रसिद्ध हैं कठपुतली के खेल के लिए। बिंदु स्पष्ट हो गए यहां तक का। फिर बात करते हैं हरि कथा। हरि कथा को भी शामिल किया जाएगा पारंपरिक माध्यम में। हरि कथा का मतलब क्या हुआ? हरि धन जमा कथा, हरि की कथा, हरि मतलब ईश्वर, तो ईश्वर की कथा, आराध्य की कथा। अब इसमें क्या होगा, यानी कि जैसे हिंदू धर्म में ईश्वर हैं, उनके अवतार हैं, तो उनके गुण का वर्णन, उनके रूप का वर्णन, उनके यश का वर्णन जो है हरि कथा है, हरि की कथा है, ईश्वर की कथा है। तो इसके माध्यम से भी संचार की एक प्रक्रिया हो रही है, तो ये भी पारंपरिक माध्यम है, संप्रेषण का पारंपरिक माध्यम है। फिल्मी नृत्य को हमने हटा दिया, फिल्मी नृत्य और सड़क प्रदर्शन ये दोनों आधुनिक माध्यम है। बिंदु स्पष्ट है। मार्च 2023 में ही पूछा गया प्रश्न है, तो सही विकल्प इसका कौन सा होगा? दूसरा सही है, तीसरा सही है और चौथा सही है। सही विकल्प हो जाएगा बी।
बिंदु स्पष्ट हो गया होगा। अगला प्रश्न, प्रभावी कक्षा संप्रेषण, तो कक्षा संप्रेषण के बारे में है, का उद्देश्य अधिगमकर्ताओं को क्या प्रदान करना है? कक्षा में शिक्षक विद्यार्थियों को क्या प्रदान करते हैं? प्रभावी कक्षा संप्रेषण की बात है। नवीन ज्ञान, नवीन व्यवहार, नवीन सॉफ्ट कौशल, आक्रामक मनोवृत्ति के नए ढंग या अतिशय अनुक्रिया। तो आप सहज ही कहेंगे नवीन ज्ञान देना, बिल्कुल, नवीन व्यवहार, बिल्कुल, नवीन सॉफ्ट कौशल, आप कहेंगे बिल्कुल, आक्रामक मनोवृत्ति के नए ढंग, क्या वेज ऑफ एग्रेसिव एटीट्यूड की बात आती है कहीं भी? आप कहेंगे नहीं। अतिशय अनुक्रिया या हाइपर रिएक्शन हर बात को लेकर नहीं। तो प्रभावी कक्षा संप्रेषण में, कक्षा संप्रेषण में शिक्षक का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? यही होता है कि विद्यार्थियों को नया ज्ञान मिले, नवीन व्यवहार सीखे, नए सॉफ्ट कौशल उनके अंदर आए, स्किल उनके अंदर आए। तो एक दो तीन सही हो जाएगा, यानी कि विकल्प ए सही होगा। बिंदु स्पष्ट है, विकल्प ए सही होगा। यहां तक में कोई समस्या किसी को नहीं होगी, एक दो और तीन सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन आपसे कहता है कि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण व्यवहित या अव्यवहित हो सकता है, यानी कि ये बात कर रहा है मीडिएटेड और अनमीडिएटेड की, यानी कि मध्यस्थता हो सकती है और मध्यस्थता नहीं भी हो सकती है अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में। दूसरा कथन है प्रायः इसके भाग पर जन संप्रेषण यानी मास Communication का व्यवहित होना आवश्यक नहीं होता। इस बात पर ध्यान देना है, आवश्यक नहीं होता। मास Communication का मीडिएटेड होना आवश्यक नहीं होता। अब इसमें दो बिंदु समझने हैं। पहले तो हमें समझना है कि अंतर्वैयक्तिक संचार, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण, कम से कम दो लोगों की आवश्यकता होती है अंतर्वैयक्तिक संचार के लिए, कम से कम दो लोगों की आवश्यकता होती है। जब हम स्वयं के साथ संचार करते हैं उसको कहते हैं अंतःवैयक्तिक संचार। जब एक से अधिक लोग होंगे, यानी कि हम, हमारे अलावा कोई एक और व्यक्ति होगा, कम से कम दो होंगे, तो अंतर्वैयक्तिक संचार हो जाएगा। अब अंतर्वैयक्तिक संचार यानी कि हम हम अपने मित्र के साथ कर सकते हैं, अपने पिता के साथ कर सकते हैं, अपनी माता के साथ कर सकते हैं, गली में कोई मित्र मिला उसके साथ कर सकते हैं, मोबाइल पे किसी से व्हाट्सएप पे चैटिंग हो रही है वो भी, किसी भी अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किसी एक व्यक्ति से चैटिंग कर रहे हैं वो भी। बात समझ पाए? यह अंतर्वैयक्तिक संचार ही हो गया, जहां बस ध्यान रखना है कि कम से कम दो लोग हैं जहां विचारों का आदान प्रदान हो रहा है या कोई संदेश प्रेषित किया जा रहा है। तो एक प्रेषक है, एक प्राप्त करता है, कम से कम ये दो प्रतिभागी तो संचार की इस प्रक्रिया में हैं ही। ठीक है, अब इसने क्या कहा कि अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण व्यवहित यानी कि मीडिएटेड या अनमीडिएटेड हो सकता है, मध्यस्थ और मध्यस्थ नहीं भी हो सकता। बात सही है। कई बार क्या होता है कि हम अपना संदेश जैसे किसी और के माध्यम से पहुंचवा दिया, या जब भी हम मान लीजिए हम चैटिंग कर रहे हैं तो कोई माध्यम है, कोई मध्यस्थता कर रहा है बीच में।
बात समझ पा रहे हैं? तो कोई तो माध्यम है, तो बात सही है कि हाँ व्यवहित भी हो सकता है और अव्यवहित भी हो सकता है। अव्यवहित कैसे होगा? जब हम आमने सामने बैठ के बात कर रहे हो, गली में बैठे हैं, दोस्त है, आमने सामने बैठ के बात कर रहे हैं, प्रत्यक्ष वार्तालाप हो रहा है, संचार की प्रक्रिया डायरेक्ट हो रही है, तो वो डायरेक्ट Communication जो हो गया, टू वेज Communication क्या हो गया? तो ये सही है कि वो मीडिएटेड भी हो सकता है, वो अनमीडिएटेड भी हो सकता है। तो पहला कथन तो सही है, बात समझ आ गई। दूसरा कथन, प्राय इसके भाग पर जन संप्रेषण का व्यवहित होना आवश्यक नहीं होता है। तो जन संप्रेषण क्या हुआ? जन संप्रेषण का मतलब हुआ जन मतलब जनता, भीड़, और संप्रेषण तो संचार, यानी कि संदेश प्रेषित किया जाएगा। तो जब एक व्यक्ति, एक प्रेषक एक से अधिक मतलब अनेक संख्या में अज्ञात श्रोताओं को संदेश प्रेषित करता है। अंतर्वैयक्तिक में क्या है? हमको श्रोता ज्ञात है, श्रोता के बारे में जानकारी है कौन है। जन संचार में, जन संप्रेषण में श्रोताओं का ज्ञात होना आवश्यक नहीं है। जैसे आप देखिए, रेडियो के माध्यम से जो संचार किया जाता है उसमें श्रोताओं के बारे में जानकारी नहीं है, श्रोता अज्ञात है, लेकिन माध्यम है ना एक रेडियो, बात समझ पा रहे हैं, एक रेडियो माध्यम है। टेलीविजन के माध्यम से, न्यूज चैनल के माध्यम से, या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से जब बहुत सारे हम ये कहें अज्ञात श्रोताओं के साथ में संचार किया जा रहा हो, संदेश प्रेषित किया जा रहा हो, तो वो क्या है? वो मास Communication है, वो जन संचार है, वो जन संप्रेषण है। अब ये जन संप्रेषण समझ में आया। उसने कहा आगे प्रश्न में कि इसका व्यवहित होना आवश्यक नहीं होता, इसका मीडिएटेड होना आवश्यक नहीं होता, इसकी मध्यस्थता कोई करे ये आवश्यक नहीं है, जबकि ये गलत है। आप पाएंगे कि जन संप्रेषण के लिए, मास Communication के लिए माध्यम तो चाहिए। हम रेडियो के माध्यम से कर रहे हैं तो रेडियो हो गया, टेलीविजन के माध्यम से कर रहे हैं तो टेलीविजन हो गया। बात समझ पा रहे हैं आप यहां तक की? तो इसके लिए माध्यम की आवश्यकता तो है, तो इसका व्यवहित होना आवश्यक होता है। इस नहीं की वजह से यह कथन गलत हो गया। बिंदु स्पष्ट हो गया, यानी कि कहेंगे पहला सही है और कथन दूसरा जो है वो गलत है। जन संप्रेषण तो मीडिएटेड होगा ही होगा, ये ध्यान रखना है। बिंदु स्पष्ट हुआ। तो एक गलत है और दूसरा सही है, एक कथन एक सत्य है, कथन दो असत्य है। सही विकल्प क्या हो गया? सी। बिंदु स्पष्ट है। इसी प्रकार के सरल सरल से प्रश्न आपके 2023 में पूछे गए, उससे पहले भी पूछे गए, आगे भी ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। बस हमको अवधारणाओं को लेकर एकदम स्पष्ट रहना है कि हमको कॉन्सेप्ट अच्छे से पता हो। व्यावहारिक रूप में होकर हम चीजें जितनी समझेंगे उतनी आसानी होगी, जितना व्यावहारिक होकर चीजों को समझ पाएंगे उतना ही प्रश्नों के सही होने की प्रायिकता बढ़ जाएगी। बात स्पष्ट है? तो मुझे उम्मीद है कि आज के ये प्रश्न आपको समझ में आए होंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। Till then bye bye, have a nice day.